हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? मस्त, बढ़िया। चलो, मैं यहाँ आज आपके पास एक डाउट लेकर के आया हूँ। बहुत सारे बच्चों के डाउट्स थे ये कि इन्फिनाइट सीरीज के इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। अब sainik school के बच्चों के लिए इसका एक्चुअल मेथड जो है वो उनके सिलेबस के एकदम बाहर का है, क्योंकि इसको एक्चुअल मेथड जो इसको सॉल्व करने का है वो आपके नाइन्थ और टेंथ में आएगा। तो एक क्लास फिफ्थ के बच्चे को अगर अपन ये क्वेश्चन दे दें तो उनके लिए ऑब्वियसली ये बहुत टफ होने वाला है, क्योंकि ये उन्होंने पढ़ा ही नहीं है और ये आप वो पढ़ेंगे भी नहीं अभी, ये उनको पढ़ना कब है, नाइन्थ और टेंथ में। तो फिर ये क्वेश्चन है कहाँ? अब ये ये क्वेश्चन कई सारे बुक्स में दे दिया गया है, sainik school की जो रेफरेंस बुक्स वगैरह है उनमें से कई में दे दिया गया है। अब अगर क्वेश्चन है तो सॉल्व तो करना पड़ेगा। तो मैं आपको इस क्वेश्चन का एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा और एक्चुअल मेथड भी बताऊंगा, बट अगेन एक्चुअल मेथड का ना लोड नहीं लेना है अपन को, ओके? बस कि अच्छा ऐसा ऐसा होता है वो समझ लेना, बाकी शॉर्ट ट्रिक ही काम आएगी आप लोगों के लिए। तो चलो बिना किसी देरी के जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो इस टाइप के जब भी क्वेश्चन हो, इन्फिनाइट इन्फिनाइट तक गए ना, under root six plus under root six ऐसे जाते जा रहा है, जाते जा रहा है, जाते जा रहा है। तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस हो तब आपको क्या करना है, इन टाइप के क्वेश्चंस में ब्रेक कर देना है सिक्स का फैक्टर। अगर आप सिक्स का फैक्टर देखो तो सिक्स का फैक्टर क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स। और जब भी इन दोनों फैक्टर के बीच में वन का डिफरेंस आए तभी आप ये शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हो। याद रखना, शॉर्ट ट्रिक कब लगा सकते हो, only and only when, only when difference between both the factor is one. ठीक है, जब दोनों फैक्टर के बीच का डिफरेंस वन हो, जैसे थ्री माइनस टू is one, तभी आप ये शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हो। और शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है कि अगर सबके बीच में प्लस है, प्लस है तो जो इसका बड़ा वाला नंबर है ये this will be the solution, तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री। और अगर यहीं पर प्लस की जगह अगर माइनस होता, फॉर एग्जाम्पल ये देखो यहां पर प्लस था तो सिक्स को आपने लिखा थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है वन, तो सब में प्लस है तो आंसर is three, और सब में अगर माइनस होता तो आंसर is to, छोटा वाला। तो under root six plus under root six plus under root six ऐसे इन्फिनाइट तक गया, इस पूरे का आंसर कितना आ जाएगा थ्री, और इस पूरे का आंसर कितना आ जाएगा टू। अब ये हर उस क्वेश्चन के लिए वैलिड है जहां पर फैक्टर के बीच का डिफरेंस क्या हो वन। जैसे ट्वेल्व, ट्वेल्व को आप सिक्स टू जा ट्वेल्व भी लिख सकते हो, लेकिन आप ये वाला फैक्टर नहीं लोगे क्योंकि इन दोनों फैक्टर के बीच में डिफरेंस वन नहीं है। बात समझ में आई क्या? तो आप कौन सा फैक्टर लोगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व। सर फोर माइनस थ्री, दोनों फैक्टर के बीच में डिफरेंस कितना है वन, तो बिल्कुल आप ये वाला लोगे four minus three is equal to one, है ना। तो अब प्लस आया, अब जिसमें प्लस है पूरा प्लस प्लस प्लस, जिसमें सारे प्लस हैं तो उस समय आपका आंसर क्या आ जाएगा, बड़ा वाला फोर, तो इस पूरे का आंसर आ जाएगा आपका फोर। और यहां पर माइनस है, सब में माइनस है, तो इस पूरे का आंसर आपका आ जाएगा थ्री। क्लियर?
ये चमक गया सबको। जहां प्लस तो बड़ा वाला फैक्टर, जहां माइनस तो छोटा वाला फैक्टर। क्लियर एकदम? और ये मेथड, ये शॉर्ट ट्रिक आप सिर्फ तभी लगा पाओगे जब दोनों फैक्टर के बीच का डिफरेंस कितना हो, वन। तो फोर और थ्री के बीच का डिफरेंस कितना है, वन। यही चीज आप अगले क्वेश्चन के लिए भी वैलिड है। जैसे मान लो अंडर रूट ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, तो इसको टू इंटू टेन भी लिख सकते हो, है कि नहीं? तो लेकिन अपन को वो नहीं लेना। जैसे अगर आप टू इंटू टेन ले लोगे तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस वन है क्या? ना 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 ना, ठीक है ना। तो अपन क्या लेंगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, क्या इन दोनों के बीच का डिफरेंस वन है? बिल्कुल। तो प्लस आया है जहां पर, वहां पर बड़ा वाला आंसर, तो इस पूरे का आंसर आ जाएगा आपका फाइव, और इस पूरे का आपका आंसर कितना आ जाएगा, इस पूरे का आपका आंसर आ जाएगा फोर। क्लियर? तो ये है शॉर्ट ट्रिक, और शॉर्ट ट्रिक कब एप्लीकेबल है ये जरूर याद रखना, only and only when difference between both the factor is one. बात चमक गई क्या? अगर इस टाइप का क्वेश्चन है अंडर फिफ्टीन, तो क्या फिफ्टीन को आप लिख सकते हो? फिफ्टीन को तो आप खाली फाइव इंटू थ्री लिख सकते हो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन या फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, है कि नहीं? तो देखो फाइव माइनस थ्री वन हो रहा है क्या? नहीं। तो यहां पर आपकी शॉर्ट ट्रिक काम नहीं करेगी, फेल हो जाएगी बुरी तरीके से। तो अब यहां पर क्या लगाएं, एक्चुअल मेथड क्या है sir? What is the actual method of solving this type of questions? मैं अगेन कह रहा हूं, कैडेट्स बनने के लिए क्लास फिफ्थ में अगर आप हो तो आपके लिए शॉर्ट ट्रिक काफी है। आपको जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे ना शॉर्ट ट्रिक के ऊपर ही मिलेंगे, ठीक है। तो लोड लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिनके अंदर बहुत ज्यादा जिज्ञासा है ना, मेरे जैसे अगर जो बच्चे हैं यहाँ पर जिनके अंदर जिज्ञासा कुट कुट के भरी हुई है, तो उनके लिए मैं एक्चुअल मेथड बता रहा हूँ। एक्चुअल मेथड में अपन क्वाड्रेटिक यूज करेंगे। अभी आप पढ़ोगे कब? ये आप नाइन्थ और टेंथ में पढ़ोगे, बात समझ में आई? तो जब भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, मतलब एक्स की हाईएस्ट पावर क्या है, टू, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी है, टू। ए कोई कांस्टेंट हो सकता है one, four, ten, hundred, thousand, minus ten, minus hundred, minus thousand, कुछ भी अंडर रूट टू, कुछ भी ए कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है, और एक्स जो है वो क्या है, वेरिएबल। तो जब भी वेरिएबल की पावर टू हो तो उसको अपन क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। और जब भी ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसमें x की जो वैल्यू आती है, सॉल्यूशन आता है, वो क्या आता है, minus b plus under root b square minus four A C by two A. और एक और आंसर आता है, जब भी क्वाड्रेटिक है ना तो एक्स के दो आंसर आते हैं, एक आंसर ये और दूसरा आंसर है minus b minus under root b square minus four A C by two A. तो अपन इसी को यूज करने वाले हैं, ओके। तो अपन क्या मान लेते हैं, मान लेते हैं इस पूरे की वैल्यू है इक्वल टू वाई, मान सकते हैं, क्या बुराई है, क्या फर्क पड़ता है, है ना। तो इस पूरे की वैल्यू अपन क्या मान लेते हैं, वाई। अब अगर इस पूरे की वैल्यू वाई माने तो आप देखो यहां से जब आप देखोगे चीजों को छुपा करके, ठीक है, इधर की चीजों को अगर आप छुपा भी दोगे, ये देखो इसको पूरे को छुपा दो तो यहां से फिर सेम वैसा ही दिख रहा है जैसा पूरा यहां से था, पूरा वैसा ही यहाँ, यहाँ से भी आपको पूरा का पूरा वैसा ही दिख रहा है। तो इस पूरे अंदर वाले की वैल्यू भी मैं वाई बोल सकता हूँ, बिल्कुल। तो मैं क्या बोलूंगा, अंडर रूट सिक्स प्लस, और ये अंदर की जो ये पूरी टर्म्स है वो फिर बिल्कुल वैसे ही दिख रही है ना, इन्फिनाइट तक गया है, समुद्र से एक बूंद पानी निकाल लो कोई फर्क थोड़ी पड़ता है। वैसे वो इन्फिनाइट से अपन ने एक सिक्स वाला टर्म बाहर निकाल लिया, तो अंदर का जब अपन ने ये पूरा देखा तो ये तो बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है जैसा बाहर से दिखाई दे रहा है। तो अपन ने इसको बोल दिया y is equal to पूरा क्या है, y।
अब अपन ने दोनों साइड स्क्वायर कर दिया तो इधर का अंडर रूट कट जाएगा, अंडर रूट के ऊपर स्क्वायर करेंगे तो दोनों कट जाएगा, तो इधर आ जाएगा six plus y is equal to y square. अब अपन को सारे टर्म को एक साथ जगह लेके आना है ना, अपन को क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी है, a x square plus b x plus c equal to zero, तो सबको एक जगह लेके आना है, तो अपन ने बोला सबको एक जगह ले आते हैं, इस वाई को भी इधर ले जाते हैं और सिक्स को भी उधर। तो देखो इक्वेशन क्या बन जाएगी, y square minus y minus six is equal to zero. चमक गया क्या? बस अब क्वाड्रेटिक आ गई, तो इस क्वाड्रेटिक का सॉल्यूशन क्या लिखोगे, इस क्वाड्रेटिक का आप सॉल्यूशन क्या लिखोगे मेरे को बताओ। इस क्वाड्रेटिक का सॉल्यूशन आप ये लिखोगे minus b plus under root b square minus four a c by two a, और एक लिखोगे minus b minus under root b square b square minus four a c by two a. अब इन दोनों में से भी अपन एक आंसर को हटा देंगे, नेगेटिव वाला, जो भी नेगेटिव वाला आएगा ना उसको हटा देंगे, एक ही आंसर देंगे। अभी तक अपन ने इन सबका एक ही आंसर दिया था ना, इस पूरे का एक ही आंसर, इस पूरे का एक ही आंसर। तो अब यहाँ पर आप बोल रहे हो सर दो आंसर आने वाले हैं, तो भैया दो आंसर आएँगे, लेकिन उनमें से एक को अपन रिजेक्ट कर देंगे, एक ही को अपन एक्सेप्ट करेंगे। बात समझ में आ रही है क्यों? क्योंकि देखो अंडर रूट किसी भी चीज का पॉजिटिव ही होना चाहिए, तो नेगेटिव आएगा तो उसको हटा देंगे। तो चलो जल्दी से यहाँ पर अपन इस चीज को इस चीज को सॉल्व करते हैं। Y square minus y minus six is equal to zero है, yes, y square minus y minus six is equal to zero. तो देखो ए की वैल्यू क्या हो गई वन, ए की वैल्यू, बी की वैल्यू क्या हो गई माइनस वन, कांस्टेंट जो भी है, y y square के आगे का जो भी कांस्टेंट है वो a, y के आगे का जो भी कांस्टेंट है वो b, और जो बचा हुआ है ये पूरा का पूरा क्या हो गया c। तो फॉर्मूले में पुट करते हैं तो y is equal to minus b, मतलब minus into minus one is one, plus under root b square, b square मतलब माइनस वन का square is one, minus four into one into minus six कितना हो जाएगा plus four six twenty four by two into a is two. तो twenty four plus one twenty five, twenty five का अंडर रूट कितना होता है फाइव, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव आता है ना, तो ट्वेंटी फाइव का under root is five, five plus one six है ना, ये क्या हो जाएगा one plus five by two, तो ये हो जाएगा six by two and that is equal to three. इस पूरे का आंसर अपन ने थ्री निकाला था क्या, है कि नहीं? देखो आगे इस मेथड से, तो आपको लोड नहीं लेना है, आप क्लास फिफ्थ में हो सिक्स्थ में हो तो आपको ये सॉल्यूशंस नहीं मालूम। हाँ, ये आप पढ़ोगे नाइन्थ और टेंथ में कि ये कहाँ से आया, ये फॉर्मूला कहाँ से आया। हाँ, अगर अभी आपको you know memorise करना है तो आप कर सकते हो इन फॉर्मूलेस को, बट वो भी आपको यूज नहीं आएगा। आपको जितने भी क्वेश्चंस दिए जाएँगे ना शॉर्ट ट्रिक वाले ही दिए जाएँगे, जिसमें ये ऐसा वैलिड हो, ये फाइव माइनस फोर वन आ रहा हो, है ना, जिसमें दोनों फैक्टर का डिफरेंस क्या आ रहा होगा वन। तो शॉर्ट ट्रिक लगाना चमक गया सबको, मेरे को कमेंट करके बताना चमका कि नहीं, ठीक है क्या? चलो, तो फिर ऐसे ही आपके डाउट्स के साथ मैं यहाँ पर आता रहूँगा, आपके लिए कोर्सेज लेकर के आता रहूँगा और आपसे जुड़ा हुआ रहूँगा, ठीक है क्या? लाइव क्लासेस के साथ अपन ने शॉर्ट वीडियोस, आपके जो यूट्यूब शॉर्ट्स हैं वहां पर भी अपन ने स्टार्ट किया है आपके कॉन्सेप्ट्स को, sainik school के छोटे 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 कॉन्सेप्ट्स को वन शॉट में वहां पर देने के लिए, ठीक है क्या? और हमने sainik school का पूरा का पूरा कोर्स बनाया है, A I S S E E, class 6 का पूरा कोर्स है जिसमें आपको मैथमेटिक्स, जीके, जीएस, ठीक है, इंटेलिजेंट टेस्ट, इंग्लिश, सबके Video Lectures, एक्सरसाइज, मॉड्यूल सब कुछ मिलने वाली है। तो अगर आप वो लेना चाहते हैं तो आप अभी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Edu Mansion का ऐप आपको यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसमें अभी 300 फ्लैट ऑफ है, 300 आपका फ्लैट ऑफ है, तो आपको वो कोर्स 600 के आसपास में मिल जाएगा। पूरा maths, GK, GS, intelligent test, everything you can get it on, uh, for only 600 rupees. Okay, चलो तो बस इतना ही आज के लिए। फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।